बंदा टूट नहीं रहा, बिक नहीं रहा, झुक नहीं रहा, है कुछ भी नहीं। अच्छा लगता है एक पावर को सामने, एक पावर को एक कमजोर चीज को देख के, यही तो झटका लगता है कि यार कुछ भी नहीं है और इतनी हिम्मत, छोटी सी चीज को कितनी स्ट्रांगली पकड़ के रोज खड़ा हो रहा है, कुछ भी नहीं है, इतनी सी उम्मीद नहीं है, पता है जीतने के चांसेस नहीं है, पता है हार जाएगा आगे से। वो तो कत्ल का प्रोग्राम बना ही चुके थे, वो और बात है, अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाना था, बचा लिया। तो मोजज़े भी तो इसी कंसिस्टेंसी में आते हैं। मुस्तकिल मिजाजी मोजज़े लाती है। कतरा कतरा पानी जो है ना पहाड़ों को फाड़ देता है। पहाड़ बड़े किबर में खड़ा होता है, हल्का हल्का पानी पहाड़ों को फाड़ देता है। रोज आना इंप्रेशन क्रिएट कराता है। ये मार्केट में एक वर्ड ऑफ माउथ क्रिएट करता है आपके बारे में। एक वो कहते हैं ना, दुश्मनों के ऐवानों में ये बात जाती है, सर देख के लड़िएगा इनके साथ, लोग तो वो भी ठीक नहीं है और हम भी ठीक नहीं है, लेकिन ये लंबी जंग के घोड़े हैं सर, लड़ाई करेंगे ना सर, एक तो इनका हर फर्द लड़ता है और जब लड़ता है तो एंड तक लड़ता है। हिटलर रशिया में क्यों हार गया? क्योंकि रशिया में उसे हर घर से लड़ना पड़ रहा था। तो जहां दिनों के अंदर उसने यूरोप को फतह किया, यहाँ पिट गया वो आगे आगे। तो मुस्तकिल मिजाजी बंदे के बारे में ये इंप्रेशन क्रिएट करी होती है, ये बिलीव करता है किसी डेस्टिनी में। और आज के दौर में जब इतनी पावरफुल दुनिया का मजहर कराया है उन्होंने कोरोना के साथ, उन्होंने दिखा दिया तुम कुछ नहीं हो, फिर भी एक मोमिन कहता है मैं I still believe in miracles, I still believe in something. मुस्तकिल मिजाजी इंप्रेशन दिलवाती है कि मैं मर सकता हूँ, मेरी ज़ात मेरे मकसद से बड़ी नहीं, मेरा मकसद मेरी ज़ात से बड़ा है। मेरी फिलॉसफी ऑफ लाइफ मेरे मेरी ज़ात के इश्यूज से, मेरी नफ्सियाती इश्यूज से, मेरे इमोशनल क्वोशेंट से, मेरी जज्बातियात से, मेरे गुस्से, गम और इनके अंदर डिस्ट्रॉयड पर्सपेक्टिव्स और वैल्यूज से बढ़कर है मेरी मंजिल, मेरा मकसूद, मेरा महबूब। छोड़ दें अगर आपने ये सब ज़ाया करना है। ज़ाया वही तो करता है जो अपनी इज्जत नहीं करता। He doesn't have self respect to get up the next morning and the next morning. तो इसलिए पहाड़ तो बहुत भारी थे, टांगे भी कमजोर थीं और छुरे भी ज्यादा जोर के थे, मगर मासूम के दिल के अंदर जिगर जो था ना वो आसमान से बड़ा था। जिस्म कमजोर था, जिस्म कमजोर था, जिगर बहुत बड़ा था, निकाल गया रास्ते को।
अब इसके अंदर सब अगर नहीं कर सकते तो अल्लाह ने भी कहा आपका ईमान के सारे दर्जे एक जैसे, मगर कुछ रूहों को आप रोक नहीं सकते अदील भाई, ये याद रखिएगा, क्योंकि वो बने ही थे, वो नहीं रुक सकते ऊंचा उड़ने के लिए।
ऊंचा उड़ने के लिए।
वो गिर भी जाएंगे, ज़ालिकल फौजुल कबीर हो जाएंगे, वो रुक नहीं सकता। उसकी अपने नफ्स के लिए इज्जत, उसकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत बड़ी, बिक नहीं सकता वो, वो खरीदा नहीं जा सकता। He'll die as a martyr, वो शहादत दे देगा मगर झुकेगा नहीं। तो यही तो ख़त्म करना चाहते हो। आपके नबी के कार्टून्स क्यों बनाते हैं नाउज़ुबिल्लाह? चेक करने के लिए कुछ बचा है? बहुत बचा है सर, डबल हो गया बल्कि। भाई ना ये स्किल कोई चीज़ है, है और एक लिहाज से नहीं है। ये स्ट्रेटजी है, ये प्लानिंग है। असल चीज मैटर करती है किरदार। आप बंदे को सरदार बनाना है फील्ड में आगे ले जाने के लिए, आप सिखा ही नहीं रहे उसको भाईजान। लोगों ने एक टाइम के ऊपर जो सही जेन्युइन लोग काम कर रहे हैं ना, वो जब किसी से हायर कर रहे होंगे ना, वो पहला चीज पता क्या देखेंगे, कितनी स्विचिंग थी और कितनी नहीं थी। एक आदमी जो हर महीने छलांग लगाता है यार, छह महीने छलांग लगाता है, मैं उसको रखने के लिए तैयार हूं अपने ऑर्गेनाइजेशन में भी, लेकिन मैं उसको क्यों रखूं इसका मुझे पता है कि ये छह महीने में फुदक जाएगा आगे से। Why do I want such a man on my board of the core guys? ऐसा शख्स किसको चाहिए होता है जो छह महीने में कभी आपके पास है, हवाएं चले तो कभी किसी और के पास है,
कभी आपका बाजू बना हुआ होता है, कभी और किसी और का बाजू बना हुआ होता है।
कभी हमारे साथ कभी उनके साथ, कोई मसले की बात नहीं है। ऐसे लोगों को आपने पास लाना ही नहीं होता, उनको आप वहीं पर रखते हैं जहाँ इनकी जगह है, जहाँ इनकी प्लेस है।
आप
दूसरा वो है जो एक जगह ऐसा चिपका है फेविकॉल की तरह, उठने का नाम ही नहीं ले रहा भाई। उस जगह से सारे मैक्रो सीख लिए, सारे मालूमात ले लिए, सारा हुनर सीख लिया, सारा स्किल सीख लिया, और अब अपॉर्चुनिटी हंटिंग का जब वक्त आया और सेठ आपकी प्राइस बढ़ा नहीं रहा, कीमत नहीं बढ़ा रहा, तो it's time to take a migration. तो उसे हर वक्त हिजरत की चढ़ी होती है और ये बिल्कुल ही बैठे रहते हैं हर वक्त। तो ये भी अफरात तफरीत है भाई। पॉइंट यहाँ पर ये है, अपने आप को किसी जगह के ऊपर सबसे पहली चीज आपने बनाया कि भाई हम जब लगते हैं ना किसी के साथ तो पूरा टाइम देते हैं। तो जब रेज्यूमे में आएगा ना पांच साल लगाए हैं भाई, चार साल लगाए, पांच साल बर्दाश्त किया आदमी ने, तो बंदा उसको रखेगा पॉजिटिव में, यार प्लस एट पॉइंट है, रहा है पांच साल कहीं पर, इसका मतलब है पांच साल में पचास हजार बार इसको वसवसे आएंगे, नहीं गया, कंट्रोल कर सकता है नफ्स को। पांच साल के बाद भी आप अगले पांच साल यहाँ आते हैं, भाई ये क्यों किया आपने, जरा ये बता दें। अगर उन्होंने आपके साथ अगले पांच साल निभाने वाली काम किए थे तो तभी आप पांच साल देते ना। तो अगले पांच साल के लिए अगर आपको अपना स्कोप नहीं दिख रहा था, it was time to take a migration. और वो जो हर पांच घंटे के बाद इधर उधर हो जाते हैं, या पांच महीने के बाद, या पचास महीनों के बाद आगे पीछे हो जाते, ये पचास या सालों हर वक्त जब आती है, ये भी गलत है। इसका मतलब है आपके नजदीक वैल्यूज, एथिक्स, जिगर, कलेजा, कमिटमेंट, वफादारी, ऊपर आने के लिए लॉयल्टी, माइंडसेट, कोर वैल्यूज, कोई चीज़ ही नहीं है। नोट दिखाओ और छलांगे लगवाओ, ऐसा आदमी नहीं चाहिए होता। इनसे इनके स्किल्स जब काम पूरे हो जाते हैं तो फिर इनको कहा जाता है your service is no longer required sir, thank you very much, that is the door. इनको फिर इसी तरह ही मिलेगा। तो भाईजान कंसिस्टेंसी अपनानी होती है जॉब्स के हवाले से, लेकिन आपको अपॉर्चुनिटी हंटिंग करनी होती है कि हर जगह नहीं चले जाते। अपनी वर्थ बनाते हैं अपनी वफाओं के साथ, अपनी वर्थ बनाई जाती है वक्त लगाने के साथ। आपके रिज्यूमे में ये होना चाहिए एक्सपीरियंस लेटर में, सर जी पाँच साल चार साल लगाया हुआ है हमारे साथ, ऐवें नहीं छोड़ा। फिर हम पूछेंगे आगे क्या वजह थी, क्यों छोड़ा आप। तो एचआरएम को, एचआरएम के जितने पीएचडीज बैठे हैं इनको तो पता होगा ना इस चीज का, अगर नहीं पता तो इनको फिर ये लाना चाहिए उसके बीच में, उसका स्किल और माइंडसेट बाद में चेक करें। आपसे पहला सवाल ये करेंगे छोड़ा क्यों और छोड़ा क्यों नहीं।